डाउनलोड करें एस्ट्रो सेज कुनली एप और तुरंत पाएं 50 पेशी कुनली बिल्कुल मुफ्त लेकिन पहले जानेते हैं आज पंचांग क्या है अठाई सतंबर 2019 दिन श्रनिवार कर आश्रफल आपको बता रहे हैं आश्विन माह में क्रिश्न पक्ष की अमवस्यात थी है जो रात को ग्यारा बचकर न्थावन मिनट तक रहेगा अभिजीत मुहरत यानि शुब मुहरत की मिनट तक रहेगा दिशाशूल की बात करें तो आज पुरवदिश्या में है अब जानते हैं आज चंध्रदेव कन्या राशी में रहेंगे और इस राशी में रहते हुए चंध्रदेव जो है वो उत्तरा फालगुनी नक्षत्र में रात को 10 बचकर दो मिनट तक रहेंगे फिर हस्त नक्षत्र में चले जाएंगे उत्राफालगुनी नक्षत्र सोरी का नक्षत्र है जिसकी पराश्र जोतिष में अपनी एक राशी होती है जो है सिंग राशी दोस्तों शास्त्रों के नुसार शनीवार के दिन नीले कपड़े पहनने चाहिए और इस दिन सरसो के तेल का दान करना चाहिए यदि आप किसी पात्र में सरसो का तेल डाले उसमें अपनी छाया देखकर उस तेल को दान कर दें तो आपको शनी देव के कृपा पात जो बहुत मिलती है और जीवन की धेर सारी परिशानिया दूर हो जाती है ऐसे ही डेर सारे हैं आपको शनी वार से जुडे हुए अगे वीडियों के बताएंगे लेकिन पहले जान लेते हैं मेश राशी वालों के लिए ग्रह नकशतुर क्या कह रहा है 5 खटा भाव आज आपका अक्टिव रहेगा गहनक शत्र के मुताबिक आज आपको स्वास्त लाव मिल सकता है यदि आप डियाबिटीज से पूइडित हैं तो आपको सकती से प्रहेज करने की जरूरत है आज आप पूरे दिन और जावान रहेंगे और अपनी फिटनेस से दूसरों को भी प्रभावित कर सकते हैं लेकिन इस बीच आपको अपने गुसे पर कंट्रोल करना होगा खर्चों में इजाफा होने से आज आपको आर्थिक नुकसान उठाना पर सकता है वहीं पारिवारिक इस्तर पर देखिए तो आज घर पर किसी सदसे की वापसी काफी लंबे समय के बाद होगी जिस वज़े से परिवार में जश्नो लास और उत्सो का जो है माहौल रहेगा पिता की सिहत को लेकर थोड़े आप तनाओ में रह सकते हैं लेकिन शाम के बाद उनकी सिहत में होने वाला सुधार आपको सुकून देगा चोटे भाई बहन आज अपनी जवदारियों का जो है आपके बोज को हलका करेंगे और आपको चैन की सांस आप ले पाएंगे प्रेम में आपको अपने दाई तुभी ने भाने पड़ते हैं और अपनी सांथी को एहमियत भी देने पड़ती है अगर आप ऐसा करने में सफल नहीं होते तो धिर धिर प्रेम ढ़लने लगता है मेरी मानी तो रिष्टों में पड़ी धूल को साफ करने के लिए समय समय पर कुछ ऐसा करें जिससे जीवनतता जो है वो बनी रहे दोस्तों के साथ आज जादतर समय किसी ऐसे काम में बीच सकता है जो आपके लिए बे फिजूल का साबित होगा इस राशी के जो जातक वैवाहिक जीवन में प्रविश कर चुके हैं उन्हें आज थोड़ी निराश्रा हाथ लग सकती है आज आपका पार्टनर आपसे बोलेगा कुछ और उसके दिल में होगा कुछ और उन्हें देखकर आप ये बात पता कर लेंगे उनके स्वेभार से आपको परिशानी भी होगी लेकिन उन पर भड़कने की बजाए आपको यह जानने की कोशिश करनी चाहिए कि आखिर वो ऐसा कर क्यों रहे हैं स्टुडेंट्स को उनकी मेहनत का फल मिलेगा और इसके साथ या इस दोस्तों के साथ पसंदिदा फिल्म देखने भी आप जा सकते हैं अगर किसी कॉम्पेटिशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज का दिन सफलता देने वाला हो सकता है आज समाज के बीच जाने से बचे क्योंकि अगर आप समाज के बीच जाएंगे तो कुछ न कुछ ऐसा अवश्य होगा जिससे आपका मन विचले तो होनी सकता है दोस्तों लाव लेने के लिए बड़ों को अपनी अतरिक्त और्जा का साकरात्मक आज प्रियोग करना चाहिए किसी बड़े समुव में भागीदारी भी आज आपके लिए दल्चस्प साबित होगी हाला कि आपके खर्चे बढ़ सकते हैं दोस्तों के साथ कुछ करते हैं वक्त अपने हितों को अंदेखा ना करें हो सकता है विए आपकी ज़रूरतों को ज़्यादा गंभीरता से ना ले आज अपने प्रिये को माफ करना भी ना भूले यात्रा करना आज फाइदेमंद रहेगा लेकिन महंगा साबित हो सकता है चलिए बात करते हैं आज उपाय क्या करना है रेमेडी क्या होगी आज के दिन जिसका आप इस्तमाल करेंगे सुर्योदे से पहले उठें और गायतरी मंत्र का जाप करें शुब अंख है आपके लिए 9 शुब रंग है लाल और मैरून भाग स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं 5 में से 4 स्टार आगे बढ़ते हैं व्रिशब राश्वी की बात करेंगे चौथा और पाच्वा भावाज आपका सक्रे रहेगा आपके शारेरिक स्वास्त के लिए मानसिक स्वास्त का भी अच्छा होना जरूरी है अगर आपको समाज के बीच आप अपनी अच्छी छवी बनाना चाहते हैं तो जितना हो सके मन को शांत रखने की कोशिश करें इसके लिए योग का सहारा ले जो लोग 50 के उम्र पार कर चुके हैं उन्हें निश्चित समयांतरल पर डॉक्टर से चकप कराना चाहिए आज हो सकते हैं कोई समस्या बढ़ जाए आपने जो पहले अपनों को कहने पर जो निवेश किया था आज परिवार में किसी उत्सो का विशेश उत्सो का महौल रहेगा जिससे परिवार के सभी सदसे एक साथ जो है लंबे समय के बाद अच्छा वक्त गोजारीगे घर के बड़े भाई बहनों के लिए आज शादी का प्रस्तावा सकता है बहराल संभाव है कि आने वाले दिनों में परिवार में शादी का महौल होगा परिवार के बड़े बुजर्गों से मिलने वाली सलाह को आज किसी भी कीमत पर अंसुना ना करें इससे आप खुद अपने ही पैरों पर कुलहारी मार सकते हैं इसलिए अपने से बड़ों को कही बातों को सुने और उस पर जहां तक संभव अमल करने की कोशिश करें इस राशी के जो लोग प्रेम संबंधों में पड़े हैं उन्हें आज अपनी लवमेड से ज़्यादा दिल्चस्पी किसी और में रहेगी और इस वज़र से आप लोगों के बीच नोक जोख भी हो सकती है मेरी सलाम आने तो एक बार में दो नाओ पर सवार होने की कोशिश ना करें ऐसा करके आप बड़ी परिशानी में पड़ सकते हैं इस देन आप अपने लिए समय निकालेंगे और अपने घर के किसी सदस्य किसांथ कहीं खेलने जाने का प्लैन बनाएंगे कुल मिलाकर देखा जाए तो अपने घर की लोगों के साथ आप अच्छा समय बिताएंगे मैरेड लाइफ की बात करें तो वैबाहिक जीवन में प्रवेश कर चुके जातकों को आज इस बात पर गौर करने की जरूरत होगी कि घर परिवार का तनाव आपके रिष्टे पर प्रभाव न डालें इसके लिए आपको अपने सांथी से वक्त वक्त पर वारता करने की जरूरत है ताकि आप ये जान सके कि उनके मन में क्या चल रहा है और अगर उन्हें किसी बात से परिशानी है तो आप उन्हें दूर करने की राह में काम कर सके कल की फिक्र करना अच्छा है लेकिन आपको इतना भी नहीं सोचना चाहिए कि आपने आज कोहीं खराब कर दे छात्रों के लिए आज का दिन चुनोते पुर्ण हो सकता है सफलता प्राप्ति के लिए आपको जो है कमजोर विश्यों पर जादा मेहनत करने की जरूरत होगी अकसर आप अपने घर में साकरात्मक परिवर्तन जो है लाने की कोशुश करते हैं लेकिन पूरी तरह से आप सफल नहीं हो पाते हैं इसलिए आज ऐसा दिन है जब चीज़े आपके हिसाब चलेंगी बोई पेड बबुल का अमुआ कहां से पाई यानि कि अगर जैसा बोईंगे वैसा ही आप पाएंगे आपका इस शालू सुभाव जो है आज आपको उदास और दुखी बना सकता है आप यह चोड खुद को पहुँचा रहें इसलिए जितना जल्दी हो सके इस आदत को छोड़ें दूसरों के सुख दुख बाटने की आदत को विक्सित करें उपाई के तौर पर आज के दिन के लिए हम आपको सला देंगे कि घर के पूजास्थल की सफाई करें शुभंक है आपके लिए आठ शुबरंग है काला और नीला भागस्तार के तौर पर आपको मिलते हैं 5 में से 4 स्टार मिथुन राश्वी की बात करेंगे जमनाई वालों की तीसरा और चौथा भावा आज आपका अक्टिव रहेगा अच्छे स्वास्त के लिए आप योग या हलकी फुलकी कसरत का भी सहारा ले सकते हैं नहीं तो रोज सुबह जल्दी उठकर पार्क में ओस लगी हरी घास पर नंगे पैर चले आर्थिक दुष्टिकोंट से देखा जाएं तो आज का दिन आपके लिए कुछ शुब समाचार लेकर आ सकता है किसी को दिया उधार आज आप वापस पास सकते हैं और प्रॉपर्टी से जुरे किसी मसले का भी हल आज आपको मिल सकता है पारिवारिक जीवन में आज आपको थोड़ी परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है किसी बात को लेकर अगर घर के लोगों से आपका मन मुटा हुआ है तो आज उस बात को लेकर आप बहस करने से बचएं जो बात चुप रहकर सुझाई जा सकती है उसमें बोलने की जरूरत नहीं वक्त के साथ सारी स्थितियां बदल जाती है बस कुछ चीजों को वक्त देने की जरूरत होती है क्योंकि कहा गया है वक्त सबसे बड़ा मायरा हम है प्रेम जीवन में आज अच्छे फलो की प्राप्ती होगी यदि आप किसे समस्या से जूझ रहें तो आज आपका प्रेया आपको इस समस्या से निकलने में आपकी मदद करेगा आपका अपने लव पार्टनर की कोई बात बहुत अच्छी लग सकती है आज आपके उपर काम की अधिक्ता का बोज इतना अधिक होगा कि आप उसे नचाहते हुदी खुद पर हावी होने से रोक नहीं पाएंगे जब आप अपने जीवन साथी से भावनात्मक तोर पर जुटते हैं तो नजदी की अपने आप ही महसूस हो जाती है आज अपने दामपत्य जीवन का आनंद लेख सकते हैं यदि आप अपने जीवन साथी से दूर रहते हैं तो फोन के माध्यम से प्यार भरी बाते हो सकते हैं उनसे घर का हाल चाल मिलेगा जीवन के हास्य को आप पहचानते हैं आप वो हैं जो जीवन के बुरे दौर में भी अपने सेंस आफ यूमर से लोगों के चेहरे पर हसी ला सकते हैं इसी सेंस आफ यूमर की मदद से आज आप समाज में अलग पहचान बना सकते हैं लोग आज आपकी वाक के पटुता से प्रभावित होंगे छात्रों की रचनात मक्ता कर स्तर आज बढ़ा रहेगा आज हर काम को आप अलग तरीके से और बहतर तरीके से करना चाहेंगे इस राश्री की ग्रुहनिया आज वक्त का सही उपयोग करेंगी और आज आप किसी धार्मिक फुस्तक को पढ़ने में अपना समय बिता सकती है उपाई जान लेते हैं इस राश्वी के जातकों को सला देंगे कि आज जो है अपने दिन को बहतर बनाना चाहते हैं तो आपको रेमेडी क्या करनी है आज जो है आप उपाई के तौर पर चाहिए तो माता पिता की सिवा करें बड़ो की सिवा करें शुब अंक एचे शुब रंग है पारदर्शी और गुलाबी भागिस्तार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साध्य तीन स्टार आगे बढ़ें लेकिन उससे पहले एक जानकारी आपको शनीवार से जुड़ी हुई शनीवार के दिन नीले वस्त्र पहने वैसे तो आपने सुनाओगा कि शनीवार के दिन काले वस्त्र पहनना चाहिए लेकिन जोतिश में कवे-कवी जैसे कहीं कहीं ये भी कहा गया है कि नीले वस्तर पहनना चाहिए और हनुमान मंदिर जाकर हनुमान चालिसा को साथ बार पाट करें हनुमान जी को शनीवार के दिन जहलाल रंग के फूल अर्पित करें और धूब बत्ते दिखाएं इससे आपको सदबुद्धी और सवभागे की प्राप्ती होती है आगे बढ़ते हैं करकराश्वी की बात करेंगे दूसरा और तीसरा भाव आज आपका सक्रूय रहेगा हेल्थ की बात करें तो आज आप और जावान रहेंगे और शारेरिक रूप से भी काफी स्वास्त रहेंगे ध्यान रखें कि इस दौरान आपको यह ऐसा काम ना करें जिससे आपकी स्वास्त पर उसका विपरित प्रभाव पड़े आर्थिक जीवने पैसों की बात करें तो उतार चड़ाओ बना रहेगा यह आपके उपर पूरी तरह से निर्भर करता है कि आप पैसे को किस तरह बढ़ाते हैं पैसे को पैसा ही बनाता है और आज आपको भी इस कहावत को याद करते हुए काम करने की जरूरत होगी क्योंकि जिस धन को आप कमा कर जमा किये जा रहे हैं उसे अगर आप अपने दूसरे कामों में लगाते हैं तो आपको उससे भी धन प्राप्ति होने की संभावना बढ़ जाती है हाला कि इस तरह आर्थिक फायदा तुरंत नहीं होगा इसमें कुछ वक्त लग सकता है लेकिन ये योजना अगर सफल हो गई तो आप भविश्य में खुद को और अपने परिवार को सुरक्षित करने में पूरी तरह सफल हो जाएंगे पारिवारिक जीवन में आज आपको अच्छे फल मिल सकते हैं आपका दुरुष्टि को आज परिवार की लोगों के प्रती बदल सकता है आज आपको मैसूस होगा कि अच्छा जीवन जीने के लिए परिवार का होना कितना आवश्यक है प्रेवारिक जीवन के हिसाब से आज का दिन अच्छा है अगर आप अपने प्रेम का इजहार करने की कोशिश में हैं तो आज आप अपने प्रेमी को फूल देकर अपने प्यार का इजहार कर सकते हैं आज का दिन जो है इसके लिए शुब है आज आपकी बाते तीक्षन और तार्किक रहेंगी आज अपने बुद्धी कोशल से आप लोगों का ध्यान अपनी और आकरश्रित कर पाएंगे खुद को अपडेट रखने के लिए आज का दिन जो है पढ़ा है उसका आज रिविजन कर सकते हैं आज के दिन आप खुल कर अपनी परिशानियों को अपने गुरुजनों के सामने रख पाएंगे इस राश्रिक की गुरुणियां आपने पती को आज समझने में और समर्थ हो पाएंगे बन में क्या चल रहा है ये समझ नहीं पाएंगे इसके बावजूद भी आप पूरी तरह से ऊनस्ट रहेंगे चलिए बात करते हैं उपाए की क्या कर कराशी के जातकों को आज उपाए करना है रेमेडी करनी है आज जो है उपाए के तौर पर आपको हम ये सला देना चाहेंगे कि किसी जरुरत मंद को दान दे शुभंक है आपके लिए एक शुबरंग है नारंगी और सुनहरा भागस्तार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच मसे सारे तीन स्टार आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तों आज कल जो है भागद और भरे जीवन में लोगों को शारिरिक से जादा मानसिक परिशानिया होती है क्योंकि स्ट्रेस लेवल इतना इंसान का बढ़ जाता है परिशानिया तो तभी दूर होंगी जब आप मेहनत करेंगे लेकिन कुछ जोतिश में भी चीज़े बताई गई हैं जिससे आप अपने मन को शांत कर सकते हैं गायतरी मंत्र इसका सुबह और शाम को आप जाप किया करें इससे आपको बहुत राहत मिलेगी मानसिक सुकून मिलेगा आपको चलिए सिंग राश्वी की बात करेंगे पहला और दूसरा भावाज आपका एक्टिव रहेगा स्वास्त के हिसाब से दिन अच्छा है तनाव आपको परिशान कर सकता है लेकिन आप इस पर काबू कर पाएंगे और जो हमने आभी आपको पाए बता है उसको इस्तमाल कर ले बेवज़े कि योजनाओं में आज पैसे ना लगाएं और सोच समझ कर धन को खर्च करें किसे चिट फंड या और सुरक्षित स्थान पर निविश करने से बचें और जरुद से ज़्यादा धन खर्च करने की आदत पर दी काबू पाएं पारिवारिक जीवन अज अच्छा रहेगा फैमली के साथ बैठ कर टाइन बुताएंगे खाना खाएंगे टीवी देखेंगे रिष्टे में जो है रिस्पेक्ट बहुत जरूरी है अपने पसंदिदा संगीत को सुनके आज आज आपको ताजगी का अन्बह होगा चात्रों को फोकस होकर अपने पढ़ाई पर ध्यान देने की जरूरत है आपको इतना समय मिलेगा कि आप अपने व्यस्त कारेकरमों के बावजूद भी अपने जीवन साथी के साथ आज बहुत समय बाद जो है से विशेश लाव की प्राप्ति हो सकती है वहीं जो स्टूडेंट्स हैं आज का दिन खास रहेगा आज आप उन विश्यों में महारत हांसल करने में सफल रहेंगे जिसमें आप जिससे किसी समय पर डरते थे दूसरी तरफ मेडिकल, IAT और UPSC की प्रिपरेशन करने वाले चात्रों को सफलता मिलेगी गुड नीज मिलेगा गुड़िनिया आज आने वाले कल में होने वाले कामों को लेकर थोड़ा चुन्तित रहेंगे और इसके लिए वो किसी तरह का प्लैन बना सकती है सामाजिक कारियों में लगे हैं तो आज आज आपका कोई उद्यश्य पूरा हो सकता है आला कि NGO से जुड़े जात्कों को धन की कमी के कारण परिशानी आएगी वही सारवजनिक कारे में लगे जात्कों के पास आज अधिक काम रह सकता है काम के बीच खुद को आराम देने के लिए भी समय निकाले चलिए उपाये जानते हैं उपाये की बात करें तो उपाये के तोर पर इस राश्वी के जात्कों को हम आज के दिन के लिए सला देंगे कि आपको पिता यों पिता समान व्यक्ति को सुरे की कारक वस्तुई जैसे की गोड गेहूं, दलिया, लाल मिर्च, केसर आदी से बना हुआ भोजन कराना चाहिए आज शुबंक है आठ, शुबरंग है काला और नीला भागस्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साधे तीन स्टार, कन्या राशी की बात करते हैं, बारहवा और पहला भावा आज आपका एक्टिव रहेगा आज आप खुद को सुकून के स्थिती में पाएंगे और जिन्दगी का लुथ पूरी तरह से उठा पाएंगे आरतिक जीवन में तरक्की पाने के लिए आज कोई नायाब आईडिया विचार आप निकाल सकते हैं इसके अलावा आज यदि आप शियर मार्केट और रियल स्टेट में निवेश करते हैं तो इससे आगे जाकर आपको कोई फाइदा मिल सकता है परिवार के स्थितियों में सुधार करने से पहले आपको खुद में सुधार करना चाहिए ठीक वैसे ही जैसे समाज में अच्छी बदलाव करने के लिए आपको अपने परिवार में सुधार करना पड़ता है आपके सिर्फ पर आज प्यार का बुखार चुड़ा रहेगा कुछ लोगों को आज अपना जोडिदार मिल सकता है वहीं जो लोग पहले से ही प्रीम संबंध में पड़े हैं उन्हें भी आज अपना संगी दुनिया का सबसे खूबसूरत शक्स लगेगा आज अपने पार्टनर की तारिफों के आप पुल बांच सकते हैं मानरणजन की दिशा में भी आज आप कुछ काम कर सकते हैं दामपत्ते जीवन में प्यार की गहराई आज आपको महसूस हो सकती है अपने जीवन साथी के प्रती जो प्यार और सद्भाव आपने बीते दिनों में दिखाया है उसका अच्छा परणाम भी आज आपको मिल सकता है अपनी आखों के साथ साथ अपने दिमाग को भी खोल कर चले कई बाल आप उस सत्य को नहीं देख पाते जो आपको देखना चाहिए इसका कारण होता है आपका सीमित नजरिया इसलिए आपने नजरिये को विकसत करने की कोशिश करें नहीं तो दुनिया की भीड में आप कहीं खुँ जाएंगे चात्रों के लिए आज का दिन जो है अच्छा रहेगा लेकिन उनका पढ़ाई में मन कम लगेगा ग्रहनियों को बेवज़ा की तनाओं से खुद को दूर रखने की जरूरत है अगर आपको लोगों की संगती पसंद नहीं है तो आप अकेले वक्त बिताएं अकेले रहकर आप कोई ऐसा काम कर सकती है जो आपके दिल को सुकून देता है इससे आपको मन की शांती मिलेगी आज के दिन यदि आपके घर में कोई नया महमान आया है तो उसके आने से घर में खुश्य अचा सकती है आपके प्रखरता आज समाज में आपकी अलग पहचान मनाएगी अपनी बातों को आज आप पूरी तरीके से लोगों के सामने रखने में सक्ष्म रहेंगे आज का दिन ओवराल मौज मस्ती और आनंद भरा रहेगा क्योंकि आप जिंदगी को पूरी तरह से जीएंगे बात करते हैं उपाय की उपाय के तौर पर इस राशी के जातकों को जो है आज के दिन के लिए हम ये सला देना चाहेंगे कि किसी भी बुजर्ग व्यक्ति का आज आशरवाद ले घर से निकलने से पहले शुबंक है आपके लिए स्ताथ, शुबरंगे, क्रीम और सफीब भागिस्तार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से चार स्ताथ अब बात करेंगे तुला डाशी की ग्यारहवा और बारहवा भावाज आपका एक्टिव रहेगा अगर आप बीते करी दिनों से स्वास्त को लेकर परिशान चल रहे थे तो आपको अच्छे बरलाव पानी के लिए वयाम और योग शुरू करना होगा क्योंकि ये बात आप भली भाती जानते हैं कि वयायाम करके आप अपना स्वास्त तो सुधार करी लेंगे दिमाग और बुद्धी को भी तेज बना सकते हैं आज के दिन आपको आर्थिक परिशानियों के सामना करना पड़ सकता है मुम्किन है कि आप जरूर्ट से जादा खर्चा करें आपका बटवाक हो जाए ऐसे मामलों में साउधानी की कमी आपको नुकसान पहुँचा सकती है पारिवारिक जीवन के बाग में आज कोई नया फूल खिल सकता है घर का माहौल आज जीवनत रहेगा और सारे लोग एक दूसरे की बातों को गौर से सुनेगी शाम के वक्त घर में छोटी मोटी सी पार्टी हो सकती है प्रेम जीवन की बात करें तो आज आपके पार्टनर की कोई बात आपके मन को खिन कर सकती है और पूरे दिन आपका मूड खराब रह सकता है लेकिन चिंता ना करें क्योंकि दिन के अंत में आपका साथी स्वैम आपकी सभी परिशानियों का हल निकाल लेगा इस राशी के लोग आज अपने दोस्तों के साथ कहीं खेलने जा सकते हैं मैं वाहिक जीवन की बात करें तो आज के दिन जीवन साथी के साथ किसी प्रकार की बहस हो सकती है जिसे मन उदास रहेगा दोस्तों एकांत में रहना सीखे लेकिन अकेले पन को एकांत न समझे जब आप कहते हैं आप अकेले हैं तो इसका सीधा मतलब है कि आपको किसी की जरूरत है आपको अपना केरापन भरना है जबकि एकांत कर्थ होता है आपको किसी की जरूरत नहीं है अगर आप अकेले हैं तो आपको उदासी महसूस होती है लेकिन एकांत जो है आपको आनंद की यह बाते मैं आपको इसलिए बता रही हूं क्योंकि आपको एकांत में रहना भी सीखना चाहिए एकांत में रहके अकेली रहके जो है एकांत में रहके इंसान उन समस्याओं का हल करता है जिसे हल करने में आपको काफी मुश्किल आती है चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते है आज जो है अपने गुरू के प्रतियाप को सम्मान रखना है शादिशुदा जीवन को खुश्णमा बनाए रखने के लिए इस राश्री की गुरहिनियों को आज महनत करने की जरूरत है अपने बोलने के अंदाज से आज आज आप लोगों को आकरशित कर सकती है उपाई के तौर पर इस राश्री के जातकों को हम आज के दिन के लिए ये सला देना चाहेंगे कि कड़ी चावल गरीबों को खिलाएं और खुद भीकाएं शुब अंक है आपके लिए नौँ आथिक जीवन में निराशा हात लग सकती है पैसो का उपयोग सही दिश्वा में करें परिवारिक जीवन की बात करें तो आज घर के बड़े बुज़ुर्ग भी आपकी बातों पर गौर करेंगे प्यार के मामले में आज का दिन काफी रोमान चक है आज आपके प्रिया का फोन आ सकता है या उनसे संपर्क हो सकता है प्रियम जीवन में देखा जाए तो आज बहार आने की संभावना जादा है आज आप थोड़ा समय खुद को सजाने सवानने में भी लगा सकती है यानि अपने व्यक्ते तो कुने खारने की कोश्रिश करेंगे आपके प्रिया को कोई बदलाव आपका काफी पसंद आएगा आप दोनों दिल की गहराईयों से जुड़ेंगे आज मुम्किन है कि आपका ध्यान एक जगह न लग पाई जिससे आप कई काम को न चाहते हुए बिगार दे जीवन साथी आज आज आपकी कुछ ज्यादा ही परवाह कर सकता है आपकी संतान आज आपसे किसी प्रकार की जद कर सकती है एसिस्थिती में आप उन्हें प्यार से समझाने की कोशिश करें जो भी काम आज आप अपने हाथ में लें उसे पूरा करके ही दम लें बीच में ना छोड़े नहीं तो आपको हानी उठानी पर सकती है दूसरों कुछ पर काम थोपने से जरूरत है कि आप ये देखे कि आपने अपना काम कम्प्लीट किया है या नहीं जिन छात्रों के परीक्षा के परिणाम आने वाले हैं उनके लिए आज का दिन फल्दाई रहेगा हाउस वाइफ की बात करें तो गुर्णियों की रचनात्मक्ता क्रियेटिविटी आज घर को डेकोरेशन करने में घर को डेकोरेट करने में जा सकती है आज आप अपने जीवन साथ ही कि जो है सुझाओ पे भी कुछ तरीके से गौर देंगी उपाई के तौर पर इस राश्री के जात्कों को हमाज के दिन के लिए सला देना चाहेंगे कि मचलियों को चारा खिलाएं शुबंग है आपके लिए दो शुबरंग है सिल्वर और सफीद भागस्तार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से चार स्टार अब बात करेंगे धनू राश्री की नौवा और दस्वा भावा आज आपका अक्टिव रहेगा ऑफिस जाते वक्त आपको सला है कि वाहन चलाते समय सावधानी बरते हैं चोड चपेट लगने की संभावना है संभावो तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ही आज जो है ट्रेवल करें सडक पर चल रहे हैं तो जरूरी नहीं कि आपके जान कोई खत्रा है आपके द्वारा किसी और की भी जान को खत्रा पहुंच सकता है इसलिए कोशश करें आप जब गाड़ी चलाते हैं तो बहुत तरीके से चलाएं आपके खर्चों में वृधी होगी और कुछ ऐसे खर्चे भी आप करेंगे जिनके बारे में आपने सोचा नहीं था आला कि आपकी आमदनी भी ठीक ठाक रहेगी जिसके कारण विती और संतुलन की स्थिती रह सकती है फिर भी आपको व्यर्थ में धनखर्च करने से आज बचना चाहीं अगर आप सिंगल हैं और किसी से प्यार करते हैं तो आज का दिन उस प्यार के ज़हार के लिए सबसे उत्तम है दूसरी तरफ जिन लोगों के जीवन में प्यार है उन्हें आज अपने पार्टनर को स्पेशल फील कराने की जरूरत है प्रेमी के साथ चल रहे हैं मतबेदों को आज खतम करें और इस दिन का जादा से जादा लाब उठाएं आज खाली समय में नाकरात्मक विचारों को अपने मन में आने से रोकें हाला कि आपकी व्यस्ता आपको इससे दूर रख सकती है वैवाहिग जातेक आज का आमकाज का दबाओ महसूस करेंगे अपने उपर वैवाहिग जीवन में स्कृते से कुछ कठिनाईयां आ सकती हैं ग्रिनियों की बात करें तो शादेशुदा महिलाओं को आज आवश्यक्ता सदिक काम करना पड़ सकता है शाररिक ठकान होगी इसकी वज़े से उपाई सुनिया उपाई के तौर पर आज के दिन के लिए हम इस सराश्वी के जातकों को ये सला देना चाहेंगे कि आज यह दिन को बेहतर बनाना चाहते हैं बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो नशे वाली चीजों से दूर रहे शुभाण है आपके लिए अच शुभरंगे काला और नीला भागस्टार के तौर पर आपको मिलते हैं 5 में से चार स्टार दोस्तों आज है दिन शनिवार, शनिवार के दिन शनी देव को खुश करने के लिए नीली और जामुनी रंग के फूल जो है शनी देव को अर्पित करने चाहिए, इससे शनी देव बहुत प्रसन्न हो जाते हैं आगे बढ़ते हैं, मकर राश्वी की बात करेंगे, आठवा और नवा भाव आज आपका एक्टिव रहेगा, जिस बिमारी का जो है आपको अंदेशा था, डॉक्टर इजांच के बाद आपकी श्रंका आज दूर हो सकती है, मान से खिशान्ती मिलेगी यानि आपको कोई बिम पारी नहीं है, लेकिन फिर भी इससे आप हमेशा के लिए समझने के भूल ना करें, धन कम हो सकता है, इसलिए उन सभी लोगों से दूर रहें, जो आपके पैसे को फालतु में फिजूल में खर्च करवा देते हैं, धन का निवेश भी सोच समझ कर करें, कोशश करें कि आज धन निवेश नहीं करें, किसी दूसरे को भी पैसे दे रहे हैं, तो उसके लिए दिन अच्छा नहीं है, आज किसी को उधारी देने से बचें, आज के दिन अपने घर परिवार से जुड़ी योजनाओं और कारियों पर विचार करने की जरूरत पड़ेगी, अज तमाम चं पहचानक से होने वाली से रोमैंटिक मुलाकात की कोई उमीद नहीं थी, लेकिन आप एक अच्छे प्रेमी के रूप में इस दिन को इंजोई कर सकते हैं, शेयर से बाहत रयात्रा जो है, ज़्यादा आराम दे नहीं रहेगी, लेकिन आवश्यक जान पहचान बनाने के सन रहेंगे, इस राश्री के छात्रों को आज अपनी ज्यान और महनत कफल मिल सकता है, लेकिन इसके लिए उन्हें ध्यान मगन होकर अपनी पढ़ाई करने की जरबरत होगी, क्योंकि ऐसी भी संभावना है कि किसी भी वस्तु से आपका ध्यान भढ़के या आपकी संगती आपके ध्यान को भ्रहमित करें, ऐसे में आपको अपनी एकागरता बनाती हुए, उन विश्यों को पढ़ने में अपनी पकड मजबूत करनी होगी, जिसमें आप कमजोर है, सिक्षकों की मदद ले सकते हैं, बड़ों की मदद ले सकते हैं, पती और बच्चों के साथ घर के कामकाद से दूर आज इस राशी की गुरहनिया कुछ जो है समय अच्छे से बिता सकती है, फ्री ओफ माइन बिता सकती है, मतलब टेंशन फ्री होकर बिता सकती है, चलिए उपाए जानते हैं, इस राशी के यानि धनु राशी के जातकों को आज के दिन के लिए इस सला है, उपाई के तौर पर आप इसको जरूर अपना के देखें, परिशानिया थोड़ी आपकी कम हो जाएंगे से, लंगडे अपाहे जिविक्ति की, जरूर आप मदद करें, शुबंग के आठ, शुबरंग के काला और नीला भागिस्टार के तौर पर आपको मिलते हैं, पांच में सामाने रह सकती है, हाला कि आज आपको धन की प्राप्ति की संभावना है, अगर आपने किसी को पैसे उधार दिये हैं, तो वह भी आज आपके पैसे लोटा सकता है, आर्थिक जीवन को मजबूत बनाने के लिए कोशिश करें, बजट प्लान बना कर चलने की, पारिवारिक कई अच्छे बदलाओं को देखकर आज आज आप चैन की सांस लेंगे, प्यार के मामले में आज रुमानियत का मौसम थोड़ा खराब है, क्योंकि आपका साथ ही आपसे कुछ आज जादा ही आप पेक्षा करेगा, और आप पेक्षा पूरी नहीं कर पाएंगे, जिसकी मनाने की कोशिश करें, उनसे क्योंकि प्यार में रूटना मनाना चलता है, गुस्सा हो जाएंगे और दिल में कोई चीजे बिठा लेंगे, तो उसे रिष्टा प्रभावित हो जाएगा, आज की शाम किसी ऐसे से मिलना खास रहेगा, जिस आज आपकी दिन भर की ठकान दू प्रशानी आ सकती है, माता पिता आपकी तरफ से काफी प्रसन रहेंगे, उनके विदेश जाने का इंदजाम आप कर सकते हैं, स्टुडेंट है, किसी कॉम्परेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपके लिए अज दिन सफलता देने वाला होगा, वहीं अगर हाउस आपके परिवार में आपकी बातों को एहमियत दी जाएगी, आपका जीवन साथी भी आज आपके प्रते विनम रह सकता है, उपाये जानते हैं, कुम्पराश्री के जातकों को आज क्या उपाये करना है, एक्वेरियस वाले को, आज के दिन इन उपाये को करके, जो हम आपक आज में से चाल स्टाब, और अब सबसे आखिर में बात करेंगे मीन राशी के जातकों की, छठा और साथवा भाव आज आपका एक्टिव रहेगा, अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें और वे काम करें जिन्हें आप वाकई पसंद करते हैं, आपका खरचील में विवाद को न बढ़ने दें और परिवार में शांती बनाए रखने की पूरी कोशिश करें, इस तराशी के लोग कान के थोड़े कच्छे सुभाव के हो जाते हैं, लेकिन आपको आज के दिन जो आप आँखों से देख रहे हैं, उसी पर आपको विश्वास करना होगा बात के रवाहित जीवन की, तो आज अपने पती या पत्नी के प्रती आपका रवाया आपको एमानदार और पश्टवादी रखना चाहिए, दूसरों की बातों पर विश्वास करने से पहले आप अपने रिष्टे को मजबूत बनाएं, ताकि आपके पती और पत्नी की बा बातों को जानने की कोशिश करें, जिन लोगों की सगाई हो चुके वे अपनी मंगीतर से आज बहुत सारी खुशियां पाएंगे, यात्रा के दौरान आज अपने जगहों को जानेंगे और महत्पर्ण लोगों से आपकी मुलाकात होगी, आप महसूस करेंगी कि आपकी दो बात करके कोशिश करें कि आप अपने जो ग्रहनिया है, बात करके आपको अपने पार्टनर से चीजों को क्लियर क्या करें, मन में किसी चीज को घर न कर दे ले, कारेश्वेत्र में वरिष्टों का दबाओ रहेगा और घर पर थोड़ा अन्बन भी हो सकता है, इसकी वज़ चांदी माता से लेकर अपने पास रखना है, शुबांक है तीन, शुबरंग है केसरिया और भागिस्तार के तौर पर आपको मलते हैं पांच में से चाल स्टार, तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना कि कैसा रहेगा, 28 सितंबर का दिन सभी बार राश्यों के लिए, शन मांगे कि आपने जो भी भूल चुकी हैं, और कोशिश करें कि आप अपने जीवन में कभी किसी का दिल न दुखाएं, कोई गलती ना करें, ये सारी चीज अगर आप करते हैं, तो आप अपने आप कर्म ही आपको अच्छे फल जरूर दिलाएंगे, तो कर्मों को अच्छा बिलकुल न भूलें, और अगर विस वीडियो में दी गए जानकारियां पसंद आईएं, तो इसे लाइक करें, श्यर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें, ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से अल्डेरें हैं, नामस्कार।